mutual fund में एसआईपी हमारे रिस्क फैक्टर को मैनेज ही नहीं करती, बल्कि हमारे थोड़े से पैसे को बहुत से अच्छे स्टॉक्स में निवेश भी कर देती है। और अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए निवेश करना चाहते हैं तो ये कंपाउंड इंटरेस्ट में अच्छा रिटर्न्स भी देती है। तो अगर आप अपने सौ रुपये को यूएस के बहुत से अच्छे स्टॉक्स जैसे कि Facebook, अल्फ़ाबेट, माइक्रोसॉफ्ट में निवेश करना चाहते हैं तो आज मैं आपको ऐसी ही mutual fund बताने वाला हूं जो कि यूएस मार्केट में निवेश करती है। और आप यहां पे सिर्फ सौ रुपये से मंथली एसआईपी स्टार्ट करके अपनी इन्वेस्टमेंट जर्नी स्टार्ट कर सकते हो। तो उस mutual fund के बारे में बताने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो पहले वीडियो को लाइक कर दे, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि मुझे आपकी सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। और अगर आपके मन में कोई भी सवाल हो इन्वेस्टमेंट को लेके तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, और अगर मैंने आपके कमेंट का रिप्लाई नहीं दिया तो आप मुझे Instagram पे फॉलो कर ले, वहाँ पे मुझे मैसेज करें, मैं आपका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों अगर बात करें इस फंड की तो इसने एक साल में 35% का रिटर्न दिया है, तीन साल में 21% का और पाँच साल में भी 21% का ही रिटर्न दिया है, जो कि काफ़ी अच्छा रिटर्न्स है। लंबे समय के लिए अगर आप यहाँ निवेश करना चाहते हो तो कर सकते हो। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये फंड यूएस मार्केट में निवेश तो करती है, लेकिन इसमें बहुत ही ज़्यादा हाई रिस्क है। तो इसके रिस्क को मैनेज करने के लिए आप इसमें एसआईपी करें और वो भी लंबे समय के लिए। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इस फंड का नैव 49.99 रुपीज़ की है। फिलहाल इसकी रेटिंग Groww app पे बहुत कम दिखा रहा है और इसकी मिनिमम एसआईपी अमाउंट सौ रुपये की है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे आप सौ रुपये से भी एसआईपी शुरू कर सकते हैं, यानी कि सौ रुपये जब आप डालेंगे तो यूएस के बहुत से स्टॉक्स में निवेश हो जाएंगे आपके सौ रुपये। Facebook में भी हो जाएंगे, अल्फ़ाबेट में भी हो जाएंगे और भी जो भी कंपनी में ये फंड निवेश करते हैं वहाँ पे हो जाएगा। दोस्तों अगर बात करें रिटर्न्स की तो यहाँ पे आप एनुअल रिटर्न्स देखो, एक साल में 35%, तीन साल में 21% और पाँच साल में 21.1% की रिटर्न है। लेकिन अगर आप यहाँ पे एब्सोल्यूट रिटर्न्स देखोगे, एब्सोल्यूट रिटर्न्स मीन्स वो रिटर्न्स जो कि आपको टोटल करके मिलते हैं, तो एक साल में 35% का एब्सोल्यूट रिटर्न है, तीन साल में 78.1% का और पाँच साल में 161% का रिटर्न है, टोटल कैलकुलेट करके ये है। यानी कि एनुअल रिटर्न आपको वन ईयर में सेम दिखेगा, ठीक है, लेकिन थ्री इयर्स में यहाँ पे डिफरेंस दिख रहा है। एब्सोल्यूट रिटर्न में जाओगे तो यहाँ पे देखो दोनों में डिफरेंस आपको नजर आ जाएगा। कहने का मतलब एक साल में जो रिटर्न मिला उसी को कैलकुलेट करके आगे कैलकुलेट करके एब्सोल्यूट रिटर्न्स दिखाया जाता है। तो I hope आप इस टर्म को समझ चुके होंगे। दोस्तों अगर बात करें इस फंड की होल्डिंग की तो इन्होंने यूएस के कई अच्छे स्टॉक्स में निवेश किए हैं, जिसकी sector health care, technology, services, FMCG, construction, communication और ऐसे ही बहुत से अच्छे सेक्टर्स में इन्होंने निवेश किया है। अगर बात करें स्टॉक्स की तो इन्होंने Facebook, अल्फ़ाबेट, माइक्रोसॉफ्ट और बहुत सी अच्छी यूएस की कंपनियों में निवेश किया है। और अगर बात करें होल्डिंग्स की तो 42 कंपनी के स्टॉक्स को इन्होंने होल्ड करके रखा है, जो कि एक बहुत ही अच्छा डाइवर्सिफिकेशन माना जा सकता है। दोस्तों अगर मैं होल्डिंग एनालिसिस की बात करूं तो इक्विटी में 97.8% का होल्डिंग है और कैश इनके पास 2.2% का है। इक्विटी सेक्टर एलोकेशन की बात करें तो टेक्नोलॉजी में 29.5%, हेल्थ केयर में 18.2%, एफएमसीजी में 14.8%, सर्विसेज में 11.1% और फाइनेंशियल में 5.7% और अदर्स में 20.7% की होल्डिंग है। दोस्तों अगर रेशियो की बात करें तो इस फंड का पीई रेशियो 25.33% की है, पीबी रेशियो 3.74% की है। दोस्तों अगर बात करें एक्सपेंस रेशियो की तो 1.26% की एक्सपेंस रेशियो है और इसमें एग्जिट लॉट 1% का है अगर आप एक मंथ के अंदर यहाँ से रिडीम लेते हैं तो। और दोस्तों स्टाम्प ड्यूटी 0.005% की है जो कि फर्स्ट जुलाई 2020 से लगी हुई है। तो दोस्तों अगर बात करें तो ये लगभग में ठीक ठाक फंड है, अगर आप इसमें निवेश करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन मेरी राय यही रहेगी कि आप इसमें एसआईपी करें और छोटी सी अमाउंट यहाँ पे निवेश करें लॉन्ग टर्म के लिए। और अगर आपको इससे अच्छा कोई फंड मिलता है तो उसे भी आप कंसीडर कर सकते हैं। मैंने बस इसे इसलिए कंसीडर किया है, आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये यूएस मार्केट में निवेश करते हैं। बहुत सारे लोग पूछते हैं कि कम पैसा मुझे यूएस मार्केट में निवेश करना है तो हम किस फंड को लेके चलें। आप डायरेक्टली निवेश करना चाहें, डायरेक्टली यूएस के स्टॉक्स खरीदना चाहें तो वो भी आप कर सकते हैं। रिसेंटली मैंने एक वीडियो डाला था, उसे देख के आईएनडी मनी का वीडियो था वो, उसे आप डायरेक्टली यूएस के स्टॉक्स खरीद सकते हैं। लेकिन अगर बात करें mutual fund की तो आप इस तरह के कुछ mutual fund को अपने पोर्टफोलियो में शामिल कर सकते हैं, अपने पोर्टफोलियो में शामिल कर सकते हैं। तो दोस्तों I hope आज का वीडियो ये आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं ब्रेक के बाद एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, नमस्कार।